Hello dosto, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, गर्मियों के टाइम में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं वो मक्खी और मच्छर हैं, और ख़ासकर मक्खियाँ ऐसी जगहों पर पैदा होती हैं जहाँ गंदगी ज़्यादा रहती है, जैसे poultry farm हो गए, या कोई गाय भैंस का तबेला है, या कोई पिग फार्म है। तो इस video mai मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे best pesticide कौन सा है flies treatment के लिए और कैसे आपको इसको यूज़ करना चाहिए, वो सब मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। आज हम इस फैक्ट्री के अंदर आए हैं, आपको चलिए यहीं पर मैं आपको डेमो दूंगा। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो मिलते रहें। मक्खियों के लिए जो सबसे best pesticide है वो है Temprid sc, लेकिन इस pesticide को आप एडल्ट मक्खियों पर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पर रह रहे हैं जहां पर जो है गंदगी बहुत ज़्यादा रहती है, या कोई आप poultry farm चलाते हैं, या फिर कोई आप गाय भैंस का तबेला चलाते हैं, या कोई पिग फार्म चलाते हैं, तो ऐसी जगहों पर गंदगी बहुत ज़्यादा पड़ी होती है और गंदगी वाली जगहों पर ये अपने मोगेट्स, जो मक्खियों का लार्वा होता है उसको मोगेट्स कहते हैं, तो ऐसी जगहों पर ये मक्खियाँ वहाँ पर मोगेट्स देती हैं। तो ज़रूरी है उनके मोगेट्स को ख़त्म करना भी। तो उसके लिए जो सबसे अच्छा pesticide होता है वो है बाई लार्व, जिसे बायर कंपनी बनाती है, और इसके अंदर जो एक्टिव pesticide होता है उसका नाम है डाइफ्लू बेंजुरोन। ये बेसिकली इतना अच्छा pesticide दोस्तों, अगर इसकी आप छोटी सी मात्रा भी 10 से 15 ग्राम मात्रा भी अगर इसको पानी में मिक्स करके किसी एरिया में स्प्रे कर दो तो वहाँ पे 15-20 दिन तक इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। दोस्तों, ये तो है लार्वा को ख़त्म करने के लिए। अब बात आती है एडल्ट मक्खियाँ जो आपको अपने घर के अंदर, रेस्टोरेंट में या जहाँ भी फूड वगैरह रखा होता है ऐसी जगहों पर आपको नज़र आती है, तो उसके लिए क्या करें? उसके लिए जो Temprid pesticide है उसको पानी के अंदर मिक्स करके यूज़ करना है। चलिए सबसे पहले इस कैंटीन के अंदर चलते हैं, देन मैं आपको बताऊंगा कि इस pesticide को यूज़ कैसे करना है। दोस्तों, किसी भी pesticide को यूज़ करने से पहले मास्क और ग्लव्स लगाना ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ पर इस टेक्नीशियन ने ग्लव्स नहीं पहने जो इसको पहनने चाहिए थे, मास्क को चलो इसने लगा लिया है, लेकिन अगर आप इस काम को कर रहे हैं तो ग्लव्स ज़रूर लगाएं और pesticide को पानी के अंदर अच्छे से मिक्स कर कर ही आपको यूज़ करना है, ये ध्यान रखना है। ये देखिए कितनी मक्खियाँ हैं यहाँ चारों तरफ। दोस्तों, स्प्रे करने से पहले जितना भी खाने पीने का सामान है उसे अच्छी तरह से कवर कर देना चाहिए, तभी स्प्रे करना चाहिए। सबसे पहले हम फ्लोर के ऊपर 2 फीट हाइट से स्प्रे करेंगे चारों तरफ, क्योंकि मक्खियाँ सबसे ज़्यादा फ्लोर पर ही बैठती हैं और जहाँ जहाँ दीवारों पर बैठती हैं वहाँ पर भी हम स्प्रे इसी तरह से करेंगे। स्प्रे बिल्कुल यूनिफॉर्मली करना चाहिए और जैसे इस video में दिखाया जा रहा है धीरे धीरे करके पूरे फ्लोर पे फैला देना है, कोई भी जगह छोड़नी नहीं है जिससे कि मक्खी वहाँ बैठे और बैठते ही मर जाए, इस बात का ध्यान रखना है। ऐसी दीवार के ऊपर भी स्प्रे करते टाइम ध्यान रखना चाहिए कि यूनिफॉर्मली ही स्प्रे करना है और 2 फीट हाइट से करना है, जिससे कि फुहारे से चारों तरफ pesticide अच्छी तरीके से फैल जाए, जैसे ये टेक्नीशियन हमारा कर रहा है।
दोस्तों, मक्खियाँ रोशनी वाली जगहों पर बहुत ज़्यादा मिलती हैं, तो ऐसी जगहों पर हमें बहुत अच्छी तरीके से स्प्रे करना है। जैसे गेट हो गए, गेट के दोनों तरफ, ऐसे गेट के दीवारों के ऊपर और फ्लोर के आसपास स्प्रे करना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से प्रॉपर यूनिफॉर्म में आपको हर दीवार के ऊपर और फ्लोर के ऊपर स्प्रे करके केमिकल को फैला देना चाहिए। साथ ही दोस्तों इस बात का भी ध्यान करना है कि जहाँ पर भी आप स्प्रे करो उस जगह को स्प्रे करने के दो घंटे के बाद ही आपको यूज़ करना है। ये देखिए दोस्तों, मक्खियों ने कैसे खुशी के मारे डांस करना शुरू कर दिया है, सॉरी तड़पना शुरू कर दिया है। और ये देखिए दोस्तों, अभी स्प्रे करते हुए एक मिनट से ज़्यादा नहीं हुआ है और मक्खियाँ मरना शुरू हो गई हैं। तो ये इतना ज़बरदस्त pesticide है, जैसे ही आप इसका स्प्रे किसी मक्खी ऊपर करेंगे ना, मक्खी मुश्किल से 25-30 सेकंड के अंदर ही मर जाएगी। और अगर किसी मक्खी का इम्यून सिस्टम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो हो सकता है वो मरने में थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लें। दोस्तों, Temprid के अंदर इमिडाक्लोप्रिड और बीटा साइफ्लूथ्रिन केमिकल का बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है, जो इसको बहुत ही लीथल बना देते हैं। और मक्खियों के अलावा मच्छरों के ऊपर और इसके अलावा 50 तरह के इंसेक्ट के ऊपर ये बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। बस आपको इसका बहुत ही अच्छी तरीके से स्प्रे कर देना है सभी जगह पर, और आपको ये लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट भी देता है। उसका रीज़न है ये एससी फॉर्मुलेशन के अंदर होता है। एससी की फुल फॉर्म है सस्पेंशन कंसंट्रेट, यानी कि ये pesticide सस्पेंशन कंसंट्रेशन फॉर्मुलेशन से बनाया गया है, जिसकी वजह से ये लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट देता है और दीवारों के ऊपर काफ़ी लंबे समय तक ये बना रहता है। बस आपको यूनिफॉर्मली अच्छी तरीके से इसका स्प्रे कर देना है। और स्प्रे करते टाइम इस बात का ध्यान रखना है कि जिन जगहों से मक्खियों की एंट्री होती है उन एंट्री वाली जगहों पर अंदर और बाहर दोनों तरफ से स्प्रे करना चाहिए और खिड़की दरवाज़ों को हमेशा बंद रखना चाहिए, क्योंकि आपको इस बात का ध्यान रखना है कि दोस्तों pesticide का काम किसी भी इंसेक्ट को मारना होता है, उसको रोकना नहीं होता। अगर आप डोर खुले रखेंगे तो लगातार मक्खियों की एंट्री होती रहेगी और हो सकता है कि वो जहाँ पर हमने स्प्रे किया है उस जगह ना बैठ के दूसरी जगह पर बैठ जाए और आपको लगे कि pesticide काम नहीं करना है। ये देखिए कितना शानदार रिजल्ट इस pesticide ने दिया है। ये pesticide सभी पेस्टिसाइडों का सनी देओल है, लाशे लाशे बिछा दिए चारों तरफ। तो दोस्तों ये तरीका है इन pesticide को यूज़ करने का। अगर इन pesticide का इस्तेमाल आप खुद करना चाहते हैं तो मैंने video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी pesticide के अमेजोन लिंक दे दिए हैं, वहां जाके इनके करंट रेट आप चेक कर सकते हैं और अपने घर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप हमारी हेल्प चाहते हैं तो हमारे दिए हुए नंबर पर कॉल करके आप हमारी टीम को बुला सकते हैं। दोस्तों साथ ही अगर ये video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है, यूजफुल लगी है, तो प्लीज़ मेरी video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ इस video को ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उनको इस pesticide के बारे में पता चल सके और अपने घर के अंदर इस्तेमाल कर सकें, जिससे कि उनको हेल्प मिल सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।